नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एमपी के विभिन्न जिलों में मौसम में हलचल, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। तो कैसा रहेगा पूरे मध्य प्रदेश का मौसम? जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद समेत किसी भी जिले, गाँव या शहर में रहते पूरे मध्य प्रदेश के तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों, मौसम विशेषज्ञों की माने तो मध्य प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में मौसम में ठंडक के साथ परिवर्तन देखने को मिल रहा है और यहाँ पर तेज हवाओं के साथ बदलाव भी है। कई जगहों पर ठंडक है तो कई जगहों पर उतार चढ़ाव भी जारी रहेगा। यहाँ पर बताया जा रहा है कि भोपाल और आसपास के इलाकों पर और भी ज़्यादा ठंड पड़ने के आसार है। बताया जा रहा है कि उत्तर भारत से ठंडी हवाएं नहीं आने से मध्य प्रदेश में तेज ठंड का आसार नहीं देखने को मिल रहा अभी, लेकिन दोस्तों पाँच दिन के अंदर अंदर मौसम बदलेगा और फिर पहाड़ों पर बर्फबारी और बरसात के बाद पूरी तरह से मौसम ठंडा और सुहाना देखने को मिलेगा। मौसम विशेषज्ञों की माने तो यहाँ पर तैंतीस पॉइंट आठ के करीब अधिकतम तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है। इसी के साथ दोस्तों प्रदेश में जो है ना शिवपुरी, रतलाम, गुना, दमोह में दिन का तापमान चौंतीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं मंडला, नरसिंहपुर, रीवा, सतना, नरसिंहपुर, खंडवा, खरगोन और उज्जैन में तापमान तैंतीस डिग्री से अधिक रहा। इसी प्रकार बैतूल, खंडवा, रायसेन, छिंदवाड़ा, मंडला और रीवा में मलाजखंड में तापमान पंद्रह डिग्री से कम रहा और मौसम बदलने के साथ उतार चढ़ाव भी देखने को मिला। न्यूनतम तापमान की बात करें तो मंडला में तेरह पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस, छिंदवाड़ा में तेरह पॉइंट तीन, बालाघाट मलाजखंड में तेरह पॉइंट पाँच, खंडवा में चौदह, रीवा में चौदह पॉइंट दो, रायसेन में चौदह पॉइंट चार, भोपाल में सोलह पॉइंट छः, ग्वालियर में पंद्रह पॉइंट सात, इंदौर में सत्रह पॉइंट पाँच, जबलपुर में पंद्रह पॉइंट दो, सीधी में सत्रह, टीकमगढ़ में सत्रह डिग्री सेल्सियस और हिल स्टेशन पचमढ़ी में तापमान बारह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। प्रमुख शहरों के अधिकतम तापमान की बात करें तो दमोह में चौंतीस, गुना में चौंतीस, नर्मदापुरम में तैंतीस, रतलाम में चौंतीस, शिवपुरी में चौंतीस, उज्जैन में तैंतीस पॉइंट पाँच, भोपाल में तैंतीस पॉइंट आठ, ग्वालियर में इकतीस पॉइंट सात, इंदौर में इकतीस पॉइंट चार और जबलपुर में बत्तीस डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड किया गया। आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा मौसम में हलचल होने के साथ मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा और तापमान में विशेष रूप से गिरावट के साथ मौसम ठंडा और सुहाना रहने के आसार है। मध्य प्रदेश मौसम विभाग की माने तो यहाँ पर दोस्तों अधिकतम तापमान की बात की जाए तो दमोह में चौंतीस, गुना में चौंतीस, नर्मदापुरम में तैंतीस, रतलाम में चौंतीस डिग्री सेल्सियस, शिवपुरी में चौंतीस डिग्री सेल्सियस, उज्जैन में तैंतीस पॉइंट पाँच, भोपाल में तैंतीस पॉइंट आठ, ग्वालियर में इकतीस पॉइंट सात, इंदौर में इकतीस पॉइंट चार और जबलपुर में बत्तीस डिग्री के करीब तापमान रिकॉर्ड किया गया। वहीं दोस्तों मध्य प्रदेश के मौसम में अचानक बदलाव के साथ यहाँ पर मौसम काफ़ी मिला जुला भी रिकॉर्ड किया गया है। इसी के साथ न्यूनतम और अधिकतम तापमान में गिरावट है। भोपाल, ग्वालियर, इंदौर और जबलपुर में भी न्यूनतम तापमान में पिछले दिनों के मुकाबले दोस्तों वृद्धि हो रही है। यह ज़्यादा दिन नहीं दोस्तों, आने वाले दीपावली तक रहेगा। उसके बाद तापमान में अचानक गिरावट के साथ पूरी तरह से सर्दियों का आगाज देखने को मिलेगा। दीपावली के बाद दोस्तों बताया जा रहा है कि पंद्रह तारीख से लेकर इक्कीस नवंबर तक मौसम में काफी हलचल देखने को मिलेगी। कई जगहों पर बूंदाबूंदी तो कई जगहों पर तापमान में भारी गिरावट आएगी। मंडला में तो दोस्तों काफी अच्छी खासी ठंड पड़ रही है, तेरह पॉइंट चार के करीब तापमान आ चुका है रात के समय। और इसी के साथ मध्य प्रदेश मौसम विभाग की माने तो वर्तमान में कोई मजबूत वेदर सिस्टम सक्रिय नहीं है, जिसके चलते यहाँ पर ठंड का असर ज़्यादा प्रभाव देखने को नहीं मिल रहा है। यानी कि दोस्तों जितनी ठंड पड़नी चाहिए उतनी नहीं पड़ रही है, लेकिन जैसे ही दोस्तों जो है नया विक्षोभ एक्टिव होगा, वैसे ही दोस्तों पूरे एमपी के मौसम में हलचल होने के साथ परिवर्तन होने और मौसम में ठंडक के साथ बदलाव होते हुए हमें जरूर नजर आएगा। साथ में टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना जिले में वेदर सिस्टम का असर काफ़ी अधिक है और यहाँ पर भी मौसम मिला जुला रिकॉर्ड किया जा रहा है। साथ में बारह तारीख के बाद बंगाल की खाड़ी में एक विक्षोभ नजर आएगा, बनने की संभावना काफी अधिक है, जिसके कारण दोस्तों जो है बारह तारीख के बाद पूरे एमपी के मौसम में काफी परिवर्तन होगा और न्यूनतम तापमान और अधिकतम तापमान में गिरावट के साथ मौसम ठंडा और सुहाना रहते हुए नजर आ सकता है। आप अगर एमपी मध्य प्रदेश में रहते तो कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते, कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों बंगाल की खाड़ी में एक और विक्षोभ बनेगा दीपावली के दिन और इसके प्रभाव से मध्य भारत में चार पाँच दिन तक इसका प्रभाव रहेगा और पंद्रह से लेकर बाईस नवंबर तक कुछ जगहों पर बौछारें पड़ेगी तो कई जगहों पर मौसम मिला जुला और ठंडा सुहाना भी रहेगा। भोपाल, इंदौर में तापमान गर्म है तो कई जगहों पर दोस्तों रात के आसार भी जताए जा रहे हैं। राजगढ़, रायसेन, बैतूल, उमरिया, मलाजखंड, मंडला, खंडवा में रात का तापमान पंद्रह डिग्री सेल्सियस से कमी रही। मौसम विशेषज्ञों की माने तो यहाँ पर हवाओं का रुख बार बार बदलने के साथ मौसम में ठंडक और तापमान में उतार चढ़ाव का दौर जारी रहने के आसार है। न्यूनतम तापमान में गिरावट के साथ मौसम मिला जुला और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन रहेगा और दीपावली आते आते और भी ज़्यादा ठंड देखने को मिलेगी जबलपुर समेत। गुलाबी ठंड के साथ यहाँ पर दोस्तों मध्य प्रदेश का मौसम काफ़ी मिला जुला रहने के साथ परिवर्तन होने के आसार और भी ज़्यादा देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक एक जिले की बात करें तो पूरे के पूरे जबलपुर में आप स्क्रीन पर देख सकते हैं रात के समय उन्नीस बीस इक्कीस, तो दिन के समय तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा। बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ बादलों के अवधि के साथ बदलाव भी देखने को मिलेगा। यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोस्तों पूरे के पूरे जो है ना जबलपुर में बाईस जो है जबलपुर का तो मौसम बदल रहा है। कटनी की बात करें तो रात के समय उन्नीस बीस, तो दिन के समय दोस्तों मौसम में हलचल बत्तीस तैंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला भी रह सकता है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि पूरे के पूरे जो ना मौसम विभाग की माने तो यहाँ पर भोपाल का मौसम बदलेगा अठारह उन्नीस रात के समय, तो दिन के समय तैंतीस बत्तीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला और ठंडा सोना भी देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों सीधी का भी मौसम बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम ठंडा सोना देखने को मिल सकता है और बादल भी छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव भी जारी रहेगा और बादलों के वजह के साथ परिवर्तन भी होगा। यहाँ पर बताया जा रहा है कि बड़वानी में उन्नीस बीस रात के समय, तो दिन के समय तैंतीस चौंतीस पैंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम में हलचल होने और बादलों के वजह के साथ बदलाव भी होगा। यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोस्तों पूरे के पूरे जो ना मौसम विभाग की मान तो ग्वालियर का मौसम बदलेगा, बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम में ठंडक और बादलों के वजह के साथ बदलाव भी जरूर देखने को मिलेगा और उतार चढ़ाव जारी रहेगा। धार की बात करें तो रात के समय अठारह उन्नीस, दिन के समय बत्तीस तैंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम में हलचल देखने को मिल सकती है और बादलों के वजह के साथ बदलाव होते हुए नजर आएगा।
यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोस्तों पूरे के पूरे जो ना मौसम विभाग की मान तो उज्जैन का मौसम बदलेगा, बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी है। यहाँ पर भी तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम ठंडा और सोना रहेगा और बादलों के वजह के साथ बदलाव भी जरूर देखने को मिलेगा। हरदा की बात करें तो सत्रह अठारह रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला भी रहेगा। शिवपुरी की बात करें तो शिवपुरी में भी मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी है, रात के समय अठारह उन्नीस तो दिन के समय दोस्तों जो है ना तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक और परिवर्तन जारी रहेगा और बादलों के वजह के साथ बदलाव होते हुए नजर आ सकता है। यहाँ पर दोस्तों बताया जा रहा है कि अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान रात के समय अठारह उन्नीस जो है यहाँ पर रहेगा तो दिन में तैंतीस चौंतीस बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। यहाँ पर रायसेन में भी दोस्तों मौसम बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम में ठंडक और मौसम मिला जुला रहेगा और बादलों के वजह साथ बदलाव भी देखने को मिल सकता है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोस्तों पूरे के पूरे जो ना मौसम विभाग की माने तो यहाँ पर शाजापुर का मौसम बदलेगा, बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम में ठंडक और बादलों के वजह के साथ बदलाव भी जरूर देखने को मिलेगा। यहाँ पर विदिशा की बात करें तो रात के समय दोस्तों उन्नीस बीस इक्कीस तो दिन के समय तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम में बदलाव और बादलों के वजह के साथ बदलाव होते हुए नजर आएगा और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन भी देखने को मिल सकता है। यहाँ पर दोस्तों श्योपुर की बात करें तो श्योपुर का मौसम बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाओं के साथ यहाँ पर भी मौसम ठंडा सोना रहने और उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ मौसम में परिवर्तन देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा जगहों पर मौसम में हलचल होने के साथ परिवर्तन है और यहाँ पर दोस्तों अशोकनगर में अठारह उन्नीस बीस रात के समय तो दिन के समय बत्तीस तैंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी रहेगा। यहाँ पर बताया जा रही है दोस्तों पूरे के पूरे सतना का मौसम बदलेगा, बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला रहेगा। यहाँ पर बताया जा रहा है कि पूरे गुना का मौसम बदलेगा, बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ दोस्तों यहाँ पर और भी ज़्यादा मौसम में ठंडक देखने को मिलेगा। यहाँ पर बताया जा रहा है कि पूरे के पूरे खंडवा का मौसम बदलेगा, बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और मौसम मिला जुला रहने के साथ बादलों के वजह के साथ बदलाव होते हुए नजर आएगा। साथ में यहाँ पर दोस्तों डिंडोरी में सोलह सत्रह रात के समय तो दिन के समय मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम में ठंडक और बादलों के वजह के साथ बदलाव देखने को मिलेगा और मौसम में परिवर्तन होते हुए नजर।